हेलो एवरीवन, तो आज के इस सेशन में हम लोग जेपीएससी प्रीलिम्स लास्ट जो हुआ है seventh to tenth JPSC prelims, उसका ज्योग्राफी का जो क्वेश्चन पूछा गया था उसको यहाँ पर थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। कुछ सोर्सेज देखेंगे कि कहाँ से वो क्वेश्चन सॉल्व किए जा सकते थे, और इसी तरह से मैं बाकी सब्जेक्ट्स का भी आपको कवर कराने का प्रयास करूँगा यहाँ पर। एक्चुअली आपने जेपीएससी प्रीलिम्स के लिए, मेंस के लिए स्ट्रैटेजी वीडियोस का डिमांड किया है, तो वो मैं आपको बताऊंगा। एक ओवरऑल जो स्ट्रैटेजी होना चाहिए प्रीलिम्स को क्वालिफाई करने के लिए, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा बहुत जल्द, मोस्ट प्रोबेबली नेक्स्ट सेशन में। पर साथ साथ मैं सारे सब्जेक्ट्स का जो क्वेश्चन लास्ट टाइम पूछा गया था उसको भी आपके साथ थोड़ा सा डिस्कस कर दूंगा, क्योंकि ये क्वेश्चंस मैंने कभी भी अपने चैनल पर डिस्कस नहीं किया है, ठीक है। तो एक बार इसको भी देखते चलेंगे तो थोड़ा और क्लैरिटी मिलेगा कि प्रीवियस ईयर में कैसे क्वेश्चन पूछे गए थे, उनका लेवल क्या था, कितना डेप्थ में जाकर क्वेश्चन को पूछा गया था। ये सब समझना बहुत ज़रूरी है अगर आपको तैयारी अच्छे से करना है तो। तो उसी क्रम में इसको पहला वीडियो समझिए, स्ट्रेटजी का ही एक पहला वीडियो समझिए, और ओवरऑल जो कंबाइंड स्ट्रेटजी का आप बात कर रहे हैं पीटी के लिए या मेंस के लिए, वो आपको नेक्स्ट वीडियोज़ में देखने के लिए मिल जाएगा। वहाँ पर मैं आपको अगेन सारा कुछ बुक लिस्ट वगैरह हर एक चीज़ जो है कंपाइल करके बता दूंगा, और मेंस और पीटी के लिए अलग-अलग थोड़ा सा डिस्कस कर लेंगे। तो आज ज्योग्राफी का कुछ क्वेश्चंस देखते हैं हम लोग, और देखते हैं कि कहाँ से क्या बेसिक टेक्स्ट बुक वगैरह से वो क्वेश्चंस बनाए जा सकते थे। तो थोड़ा सा इसको समझने का प्रयास करते हैं। देखिए, प्रीलिम्स का जो क्वेश्चन होता है वो दो तरह का क्वेश्चन आपको पूछा जाता है। आप लोगों ने ज़रा भी पास्ट ईयर का अगर क्वेश्चन देखा होगा तो आप समझते होंगे। एक होता है आपको डायरेक्ट कि कोई फैक्ट आपने बुक में पढ़ा है और वो फैक्ट बिल्कुल आपको उठाकर एग्जाम में पूछ दिया गया। दूसरा होता है थोड़ा सा एनालिटिकल, ठीक है, यानी कि क्वेश्चन जो है वो आपने जो नॉलेज, जो नॉलेज आपने एक्वायर किया है किसी पार्टिकुलर कंसेप्ट को पढ़कर, किसी पार्टिकुलर नॉलेज को, कंसेप्ट को जो आपने एक्वायर किया है, समझा है, उसके आधार पर आपको कुछ पूछा जाता है और आपको उसको आंसर करना पड़ता है। वैसे क्वेश्चन को देखकर ऐसा नहीं आप कह सकते हैं कि पता नहीं कहाँ से पूछ दिया, ठीक है, ये अप्रोच सही नहीं है। ये स्कूल का या कॉलेज का एग्ज़ाम नहीं है। यहाँ पर क्वेश्चन जो है थोड़ा सा गहराई में भी कई सारा क्वेश्चन पूछा जाता है और आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि उनमें से कुछ सवालों को आप ज़रूर सॉल्व कर पाएँ। सारे सवाल तो सॉल्व नहीं होंगे ऑफकोर्स, बट कुछ जो है उनमें से सॉल्व होने चाहिए। फैक्ट बेस्ड बेस्ड जो क्वेश्चन होता है वो जनरली आपने किताबों में कहीं पढ़ रखा होता है, वहीं से उठाकर वो दिया होता है। तो दोनों तरह का क्वेश्चन लास्ट टाइम एक्चुअली मैंने पहले ज्योग्राफी इसलिए लिया क्योंकि काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन ज्योग्राफी से पूछा गया था, लगभग 20 क्वेश्चन आउट ऑफ 100, 100 क्या कह लें, आप जानते हैं कि 100 में 10 क्वेश्चन जो है वो तो झारखंड स्पेसिफिक ही रहता है पेपर वन में, और बाकी 90 में से लगभग 20 क्वेश्चन अगर ज्योग्राफी का पूछा गया था तो डेफिनेटली ये एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट बन जाता है आपके प्रीलिम्स एग्जामिनेशन का।
तो थोड़ा सा इसको डिस्कस करते हैं, देखते हैं क्या कुछ पूछा गया था और कुछ आपको मैं यहाँ पर सजेशंस भी देता चलूँगा कि कैसे आपको वो चीज़ करना चाहिए। तो आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं, पहला क्वेश्चन जो था वो लेटराइट सॉइल के रिगार्डिंग पूछा गया था कि जो लेटराइट सॉइल है वो हाई टेम्परेचर और हाई रेनफॉल वाले एरियाज़ में डेवलप होता है और इसमें ह्यूमस काफ़ी ज़्यादा होता है, जो कि वेस्ट बंगाल, असम और उड़ीसा में पाया जाता है। पूछा गया था कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है या गलत है। तो जैसा कि आ, मैंने आपको सोर्सेज वगैरह कई बार बताया हुआ है चैनल पर, तो मैंने आपको हमेशा से बोला है कि एनसीईआरटी जो है ज्योग्राफी के लिए अच्छी बुक है, आप उसको फॉलो कर सकते हैं। जो पुराना आ, ये जो प्लस टू वाला एनसीईआरटी है, ठीक है, प्लस टू का चार बुक है टोटल एनसीईआरटी का ज्योग्राफी का, उसको आप फॉलो कर सकते हैं अपना आधार बनाने के लिए, ठीक है, बेस बनाने के लिए। और कई बार आप मुझसे पूछते हैं कि सर उसमें जो नोट्स दिया हुआ, उसमें जो कंटेंट दिया हुआ है वो सफिशियंट नहीं है चालीस मार्क्स का आंसर लिखने के लिए। मैं मेंस की बात कर रहा हूँ। देखिए, कई बार ऐसा होता है कि कुछ टॉपिक्स आप सारे का सारा जो सिलेबस में आपका जितना भी टॉपिक दिया हुआ है उसमें कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा एग्जामिनेशन में इम्प्रोवाइज़ करना पड़ता है। कई बार कुछ क्वेश्चंस ऐसे आ जाते हैं कि आपको थोड़ा सा उसमें अपना नॉलेज आपको दिखाना पड़ता है, पर वो नॉलेज आप अक्वायर कैसे करेंगे, तो दो ऑप्शन है, या तो आप एडवांस बुक्स पढ़िए, अगर वो नहीं करना चाहते हैं तो जिस भी टॉपिक में आपको लगता है कि कंटेंट थोड़ा सा कम हो रहा है, ये बात मैं पहले भी कई बार बोला हूँ आपको, मे बी आप रेगुलरली फॉलो नहीं करते हैं इसलिए आप मुझसे बार बार ये सवाल पूछते हैं। जहाँ भी आपको लगता है कि कंटेंट थोड़ा सा कम है, या तो आप इंटरनेट का यूज़ कीजिए, वहाँ पर यूट्यूब का यूज़ कीजिए उस नोट्स को थोड़ा सा एनरिच करने के लिए, थोड़ा वैल्यू एडिशन करने के लिए, या फिर आप वहाँ पर एडवांस बुक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि आपको हर एक टॉपिक का जो है बिल्कुल आपको 40 मार्क्स के अकॉर्डिंग हो ही जाना चाहिए। कई सारे टॉपिक्स काफ़ी शॉर्ट होते हैं तो उनमें संभव नहीं हो पाता है उतने ज़्यादा बड़ा कंटेंट उसके लिए प्रिपेयर करना, और वो फिजिबल भी नहीं है, ठीक है। तो मेरा अगेन आपसे यही कहना है कि या तो आप एडवांस बुक पढ़िए, जैसे कि मैं हमेशा आपको सजेस्ट करता हूँ एनसीईआरटी पढ़ने के लिए ज्योग्राफी के लिए, लेकिन अगर आपको कहीं पर नोट्स कम पड़ता है तो आप उसके लिए अगेन माजिद हुसैन का बुक आता है ज्योग्राफी का, है ना, डी आर खुल्लर का बुक आता है ज्योग्राफी का, आप वो सब बुक्स को रेफ़र कर सकते हैं। अगर नहीं करना है तो जहाँ भी आपको कंटेंट कम लगता है, यूज़ यूट्यूब, किसी भी आप ऑप्शनल ज्योग्राफी वाले चैनल पर जा करके अपना पार्टिकुलर जो भी टॉपिक में आपको प्रॉब्लम है उसको आप वहाँ पर यूट्यूब पर सर्च करेंगे तो वो थोड़ा सा डिटेल में वहाँ पर पढ़ाया हुआ होता है वो चीज़, है ना। तो अगर कुछ टॉपिक्स में प्रॉब्लम होता है तो आप इस तरह से कर सकते हैं। अगर सारे में प्रॉब्लम हो रहा है तो फिर तो सारा का सारा मिलना मुझे नहीं लगता है कि संभव है, लेकिन कुछ टॉपिक्स जो आपको प्रॉब्लम होता है वो आप वहाँ पर सर्च कर सकते हैं यूट्यूब पे। ज्योग्राफी ऑप्शनल के काफ़ी सारे चैनल्स हैं जो जहाँ पर कि काफ़ी एक्सप्लेन्ड तरीके से बताया हुआ रहता है चीज़ों को, तो वहाँ से आप अपना नोट्स थोड़ा सा एनरिच कर सकते हैं। ऑलराइट, तो I hope कि ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। यहाँ पर मैंने जो भी स्नैपशॉट लिया है ये पीटी के लिए है, ये डिस्कशन भी पीटी के लिए है। यहाँ पर ज़्यादा कुछ अभी मेंस के बारे में डिस्कस नहीं करेंगे।
तो ये मैंने अगेन जो जैसा कि आपको बताया कि एनसीईआरटी जो प्लस टू का है वहीं से मैंने आपको ये सारा जो स्नैपशॉट आपको दिख रहा है या तो एनआईओएस का है, ठीक है, या फिर एनसीईआरटी का है, जो सबसे ज़्यादा मैं रिकमेंड करता हूँ आपको, ठीक है। सारे स्नैपशॉट्स इसी के हैं, ठीक है, प्लस टू लेवल के, ऑलराइट। तो ये जो है एनसीईआरटी में देखिए लेटराइट सॉइल, सॉइल वाला चैप्टर में आपको दिया हुआ था यहाँ पर, है ना। लेटराइट सॉइल जो है हाई टेम्परेचर हाई रेनफॉल वाले इलाके में डेवलप होता है, तो पहला यहाँ पर सही था, है ना। और इसमें यह कह रहा है कि ह्यूमस जो है वो रिमूव हो जाता है, क्योंकि अच्छा खासा टेम्परेचर होता है तो बैक्टीरिया भी काफ़ी अच्छे मात्रा में डेवलप होता है ऐसे सॉइल में, तो उसकी वजह से वो कॉन्स्टेंटली ह्यूमस को रिमूव करता रहता है। तो यहाँ कह रहा है कि ह्यूमस जो है रिच होता है, लेकिन यहाँ बताया जा रहा है कि ह्यूमस रिमूव होता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये ऑप्शन गलत था, तो यहाँ पर ऑप्शन ए सही हो जाता है, ठीक है। तो डायरेक्ट फैक्चुअल क्वेश्चन था। सेकंड क्वेश्चन जो है वो था कि किस सेक्टर का जो है वाटर कंजम्पशन सबसे ज़्यादा है, इंडस्ट्रियल, एग्रीकल्चरल, डोमेस्टिक या फिर माइनिंग। कॉमन सेंस से भी बनाया जा सकता था, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, लेकिन ऐसे ये दिया हुआ भी है। Agriculture accounts for most of the surface and ground water utilization. तो आप अज्यूम कर सकते थे ये सब चीज़ों को, जब आप दो बार चार बार पढ़ते हैं तो ये सब चीज़ ऑटोमेटिकली क्लियर होना शुरू हो जाता है। एक बार पढ़ने से कई बार कई सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट मिस हो जाता है, इसीलिए रिवीजन पर मैं काफ़ी ज़्यादा फोकस आपको एम्फेसाइज करता हूँ कि आप रिवीजन पर बहुत ज़्यादा ध्यान दीजिए। वीक में एक दिन रिवीजन के लिए ज़रूर रखिए, जो भी आप पढ़ते हैं सप्ताह भर उसको एक दिन ज़रूर रिवाइज़ कीजिए, नहीं तो फिर पढ़ने से कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। पढ़ लेना तो ईजीएस्ट टास्क है, पढ़ना कोई बड़ी बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following Indian states, तो इसका आंसर आपको समझ में आ गया होगा, एग्रीकल्चर सेक्टर होना चाहिए था। Which of the following Indian state has recorded negative population growth according to 2011 Indian population census. तो नेगेटिव पॉपुलेशन ग्रोथ सेंसस ऐसे भी आपको uh, पढ़ना चाहिए अच्छे से, क्योंकि सेंसस हर एक एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। I am sure कि कई लोग एक से ज़्यादा एग्जामिनेशन को देते हैं, अपियर होते हैं, तो सेंसस अच्छे से कंप्लीट करके रखना चाहिए। ऐसा नहीं है कि ये बुक में है तभी आप कर पाएंगे, ये सब चीज़ें ऐसे भी पता होनी चाहिए। तो आप देख सकते हैं अगेन, अच्छा बार बार मैं बुक का नाम नहीं ले रहा हूँ कि किस में है, लेकिन ये प्लस टू का जो एन सी ई आर टी है, चार बुक है आपको पता है, ह्यूमन ज्योग्राफी और इकोनॉमिक और physical geography, general physical geography और इंडिया फिजिकल एनवायरनमेंट, चारों मिलाकर है ना, तो उन्हीं में से किसी एक में है, मैं बार बार नाम नहीं लूँगा बुक का, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आप देख पा रहे हैं कि less than ten growth rate जो दिया हुआ है आपको यहाँ पर दिख रहा है, है ना। तो आपको देख रहे हैं गोवा के पास दिख रहा है, नागालैंड दिख रहा है, केरल दिख रहा है, और अगेन सारा कुछ जो है सो आपके ऑप्शन में भी दिया हुआ था, ठीक है। लेकिन इसी को आगे जब आप थोड़ा सा और पढ़ते हैं तो आपको यहाँ पर दे दिया है कि 20% से ज़्यादा नहीं है गोवा का, मतलब 20% से कम है, तो नेगेटिव का तो बात नहीं है, कम से कम 20% से कम है। केरल का तो डायरेक्टली मेंशन किया हुआ है यहाँ पर, है ना। और हरियाणा का भी देख रहा है कि 20 से 25% के बीच रहता है, तो आप यहाँ पर नागालैंड गेस कर सकते थे।
और अगेन इतना सारा डीप में जाकर चीज़ याद नहीं रहता है वहाँ पर डेफिनेटली, बट इसीलिए मैंने कहा कि सेंसस वगैरह थोड़ा सा अच्छे से अलग से भी पढ़ लेना चाहिए। ऐसा नहीं कि जो बुक में दिया हुआ है बस उतना ही पढ़े, थोड़ा बहुत अलग से भी नेट पे पढ़ लेना चाहिए। सेंसस वगैरह काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो अगेन फिर भी सिर्फ अगर बुक का भी बात किया जाए तो ये क्वेश्चन सॉल्व किया जा सकता था, है ना। तो केरला का आप देख रहे हैं यहाँ पर दिया हुआ है कि लोवेस्ट ग्रोथ रेट रहा है, बट यहाँ पर आपको नेगेटिव ग्रोथ का बात कर रहा था, है ना। तो अगर मतलब आप कह सकते हैं पॉपुलेशन कम। नेक्स्ट है as per twenty eleven Indian population census which of the following states has largest number of towns in India. Again इन चीज़ों को कंसेप्ट्स भी आप बना सकते थे, जैसे एनसीईआरटी में हालांकि ऐसे दिया हुआ था कि uh, किस आधार पर जो है टाउन्स को डिवाइड किया गया है, क्लास वन टू थ्री, है ना, टाउन्स के अलग अलग क्लासेस होते हैं, तो कहीं ना कहीं वो पॉपुलेशन से रिलेटेड है, ठीक है। यहाँ तक कि पाँच हज़ार पॉपुलेशन वाले को भी टाउन हो सकता है वो, है ना। तो अगर ये ये भी बैकग्राउंड आपका रहता है, अगर ये कॉन्सेप्ट भी आपको पता है जो कि एनसीईआरटी में दिया हुआ है टाउन से रिलेटेड, तो भी अगर मुझे नहीं भी आ रहा है ये क्वेश्चन एग्जैक्टली और मुझे एक किसी पर तुक्का मारना ही है तो उत्तर प्रदेश पर मारा होता है, क्योंकि कहीं ना कहीं जो class one two three towns divide किया गया है, जो क्लासीफाई किया गया है, वो पॉपुलेशन पर बेस्ड है, ठीक है। तो अब अगर वैसे भी आप सोचते तो उत्तर प्रदेश ही आ, सही होता वहाँ पर, ठीक है। ऐसे यहाँ पर दिया हुआ भी है कि उत्तर प्रदेश का जो है वो लार्जेस्ट, उत्तर प्रदेश में लार्जेस्ट नंबर ऑफ टाउन्स है, ठीक है। तो ये सब कुछ है, ठीक है, फैक्ट्स है, सारा क्वेश्चन बनाना भी नहीं होता है। ऐसा भी मैं नहीं कहूँगा कि एग्जामिनेशन के बाद जो है सो क्वेश्चन का सॉल्यूशन दिखा देना कहीं पर बहुत ज़्यादा, ऐसा कोई बात नहीं है। वहाँ पर हर चीज़ उतना रिकॉल करना संभव नहीं होता है और हर चीज़ रिवाइज़ करके भी इंसान नहीं जा सकता है और हर एक किताब भी पढ़कर नहीं जा सकता है। ये एन आई ओ एस में दिया हुआ है ज्योग्राफी का सीनियर सेकेंडरी में, ठीक है। तो अगेन ठीक है, आपको सेवेंटी परसेंट टारगेट करके जाना है हर एक सब्जेक्ट में, कि कम से कम सत्तर परसेंट क्वेश्चन तो हमारा सही होना चाहिए, है ना। हर एक क्वेश्चन सही नहीं होगा, उस विषय में स्ट्रेटजी वाले वीडियो में बात करेंगे। कई लोग एग्जामिनेशन से पहले बिल्कुल ऐसा करने लगते हैं कि मतलब किसी सब्जेक्ट को इतने अच्छे से प्रिपेयर कर लेते हैं, जैसे काफ़ी लास्ट टाइम भी पीटी से पहले ऐसा चल रहा था माहौल कि बिल्कुल पेपर टू वाला इतना अच्छे से कर लेना है कि सौ में से नब्बे पंचानवे तो उसी में आ जाएगा। ये सब ऐसा नहीं होता है, ठीक है। ये कंपटीशन का एग्ज़ाम है, स्कूल का एग्जामिनेशन नहीं है। रेयरली ही ऐसा होता होगा, है ना। सेवेंटी परसेंट काफ़ी है, आजकल जो ट्रेंड चल रहा है उसके अनुसार मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। यूपी, बिहार, अपना झारखंड, ऐसा सेवेंटी परसेंट के अराउंड जो है ठीक है। उतना अगर आप सही करते हैं हर एक पोर्शन में, हर एक सब्जेक्ट, हर एक टॉपिक में, तो डेफिनेटली आपका ओवरऑल भी सेवेंटी परसेंट आ ही जाएगा। नेक्स्ट, माउंट कैलाश कहाँ सिचुएटेड है पूछा था, तो अगेन ड्रेनेज वाला चैप्टर में आप देखिए दिया हुआ था यहाँ पर, है ना। ये सब तो खैर ऐसे भी जानते होंगे, बट ठीक है, अगर बुक का बात करें तो दिया हुआ है बुक में भी, है ना। और हर एक चीज़ बुक में दिया हुआ है, इसका मतलब ये नहीं कि आपको हर एक चीज़ वहाँ पर याद भी रहेगा, इसलिए इसको लेकर बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होना है कि दिया हुआ था फिर हमारा कैसे गलत हो गया, ऐसा कुछ नहीं है। वहाँ पर होता है, एग्जामिनेशन का इन्वायरमेंट ही ऐसा होता है, नाम ही तो एग्जामिनेशन है, है ना। कई बार जो लोग एग्जाम नहीं देता है उसको क्वेश्चन बड़ा आसान लगता है कि काफ़ी आसान पूछा गया था, ऐसा नहीं है। एग्जामिनेशन का एनवायरनमेंट अलग होता है, कुछ डिफिकल्ट क्वेश्चन इतना होता है कि किसी बुक में नहीं रहता है दिया हुआ, वो सब क्वेश्चन देख करके जो है ईजी वाला भी गलत होने लगता है। तो एग्जामिनेशन का प्रेशर अलग होता है, बाद में बैठकर बनाने का बात अलग होता है, ठीक है।
न्यूक्लियर पावर प्लांट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था कि कौन सा जो है गलत मैच है। इसमें एक्चुअली दो जो है गलत मैच था, जेपीएससी ने भी अपने आंसर की में दो गलत बताया है, ठीक है। आप देख सकते हैं, हाँ, न्यूक्लियर एनर्जी रिसोर्सेज में दिया हुआ था। ऑलराइट, काइगा कर्नाटका में है, है ना, और कलपक्कम जो है तमिलनाडु में है। ओके, ये दोनों गलत था, तो दोनों में से कोई भी अगर किसी ने सही किया था तो उसका सही हुआ होगा, ठीक है। तो मैक्सिमम क्वेश्चन ठीक था, एनसीईआरटी से बन रहा था। आयरन ओर का, आयरन का एक और पूछ रहा है कि कौन है इसमें से, अगेन ईजी है बट ठीक है, बुक में भी दिया हुआ था, ठीक है। हेमाटाइट जो है वो आयरन का ओर होता है। अर्बन लाइफ का फीचर कौन सा नहीं है, अगेन ये भी एक आसान क्वेश्चन था। एन आई ओ एस वगैरह में कैरेक्टरिस्टिक ऑफ अर्बन कम्युनिटीज़ बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है, और भी पॉइंट्स हैं, उतना स्नैपशॉट मैंने नहीं, नहीं लिया है यहाँ पर। तो फीचर नहीं है तो आसान था ये भी, इनफॉर्मल टाइज हो जाता है यहाँ पर, है ना। इनफॉर्मल टाइज ज़्यादा गांव कस्बों में होता है ना, आस पड़ोस के लोगों से तरह तरह के लोगों के टाइज होते हैं, बट ये शहरों में जो है मोस्टली फॉर्मल जो है आपका एक दूसरे से रिलेशन होता है ना, जैसे कोई किसी का बॉस है, कोई किसी का सबऑर्डिनेट है, फॉर्मल रिलेशंस होता है। इनफॉर्मल उतना लोग संबंध बनाते नहीं हैं जैसे कि गांव कस्बों या छोटे जगहों में लोग बनाते हैं, ठीक है। बाकी सब तो ठीक है। Which of the following is second largest tribe in India? Again Jharkhand JPSC का आप एग्जाम दे रहे हैं तो ट्राइब्स के बारे में विशेष तौर पर अच्छे से पढ़ लेना चाहिए, है ना। हालांकि ये मैं नहीं बोलूँगा कि ज्योग्राफी वाले बुक में आपका था या नहीं था, मुझे उतना ध्यान नहीं है, बट सोसाइटी वाला जो बुक है एनसीईआरटी का प्लस टू का, उसमें दिया हुआ है ये सब चीज़, ठीक है। बट ऑल राइट, जैसा कि मैंने कहा कि अगर आप यहाँ पर जेपीएससी का पढ़ रहे हैं तो आप ट्राइब्स को तो बहुत अच्छे से पढ़ते ही हैं, झारखंड के जो ट्राइब्स हैं, तो जाहिर बात है जब आप संथाल ट्राइब, मुंडा ट्राइब ये सब पढ़ते हैं तो आपको बताया जाता है कि कौन जो है सो तीसरा सबसे बड़ा ट्राइब है, चौथा सबसे बड़ा ट्राइब है, पांचवा सबसे बड़ा ट्राइब है। तो पहला दूसरा का क्यूरियोसिटी, उत्सुकता तो आपके मन में आएगा, तो वो सब आप खोजे होंगे, ठीक है। ये सब कोई टफ क्वेश्चन में नहीं आता है, ठीक है, ऐसे बुक में भी दिया हुआ था। एयर ट्रांसपोर्ट कब स्टार्ट हुआ था एग्जाम आपका पूछा गया था, ये भी डायरेक्टली बुक में दिया हुआ है आपका एनसीईआरटी में, है ना, 1911 में। उसके अलावा हाईएस्ट पोटेंशियल सोलर एनर्जी के लिए कहाँ पर है, तो अगेन कॉमन सेंस का ये भी क्वेश्चन था, ऐसा कुछ नहीं है, है ना, बट ठीक है, बुक में भी दिया हुआ है ये आपका एनसीईआरटी में। Western part of India, Gujarat, Rajasthan वगैरह था आपका एक ऑप्शन था राजस्थान, तो आप वहाँ पर आ, कर सकते थे, ठीक है। उसके बाद सेवेंटी फोर्थ क्वेश्चन था atomic power plant largest installed capacity. तो कुदनकुलम जो है काफ़ी टाइम से न्यूज़ में रहा है, 2014 से 17 के बीच वो कमीशन हुआ है तो लार्जेस्ट बन गया है। बट इस तरह का क्वेश्चन को कई लोग एग्जामिनेशन देने के बाद जो है सो बोलते हैं कि गलत है, वो लार्जेस्ट है ये, ऐसा नहीं। जब इस तरह का कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको यहाँ पर फॉलोइंग पूछ रहा है ना, निम्नलिखित में से पूछ रहा है, इन चारों में पूछ रहा है, आपको ये नहीं पूछ रहा है कि देश में कौन सा है। मतलब इस तरह का जब भी क्वेश्चन आता है तो अनावश्यक रूप से कंफ्यूज नहीं होना है, जो चारों ऑप्शन दिया हुआ है उसमें बता दीजिए कि कौन सा पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से, है ना, ये नहीं कि ओवरऑल आपसे पूछ रहा है दुनिया में या देश में। ऑलराइट, तो तारापुर शायद 1400 के अराउंड है और रिसेंटली फिर आपका ये जो हो गया है कुदनकुलम, वो जो है सो दो स्टेप से बन जाता, ज़रूरी नहीं कि आप बुक में आपको याद आए या नोट्स में तभी आप बना पाएँ। ऐसे दिया हुआ था मुंबई के बारे में, है ना, बिगेस्ट पोर्ट है, नेचुरल है, तो मुंबई आप बना सकते थे यहाँ पर, अगेन एनसीईआरटी में दिया हुआ है। लेकिन ये सब चीज़ कॉन्सेप्ट का चीज़ है कि किस तरह से इंडिया का जो इस साइड वाला आपका यानी वेस्टर्न जो मार्जिन है वहाँ पर आपका नेचुरल कंडीशन है पोर्ट्स के लिए, है ना, और यहाँ पर नेचुरल कंडीशन नहीं है क्योंकि यहाँ पर जो है आपका ये इमरजेंट कोस्ट है, ठीक है। वो सब पढ़ेंगे आप, अगर थोड़ा बहुत कंसेप्ट भी रहेगा आपको तो आप इसको, इस क्वेश्चन को बना पाते, ठीक है। खैर उसको बाद में फिर कभी डिस्कस करेंगे, बट ये क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता था ज्योग्राफी के नॉर्मल नॉलेज से। अटॉल्स, अगेन अटॉल्स के बारे में पढ़ेंगे फिजिकल ज्योग्राफी में, फिर आप इंडिया फिजिकल पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि लक्षद्वीप जो है वो कोरल डिपॉजिट्स से बना हुआ है और अटोल्स अगेन कोरल डिपॉजिट्स से रिलेटेड चीज़ है, ठीक है। वो सब जब आप अगेन पढ़े होते दोनों को लिंक करके तो ये आसान होता आपके लिए सॉल्व करना, बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन ये भी नहीं था। उसके बाद नॉर्थ ईस्टर्न मानसून से रेन कहाँ पर होता है भारत में, तो अगेन मानसून तो आपको खैर बहुत अच्छे से पढ़ना चाहिए, वो क्वेश्चन कभी भी आपके मेंस एग्जामिनेशन में आ सकता है, ठीक है। मानसून के बारे में आपको अच्छे से उसका मैकेनिज्म वगैरह एकदम पढ़ के अच्छे से नोट्स बना के रख लीजिए, कभी भी आपके एग्जामिनेशन में दिख जाएगा। तो eastern part of the peninsula दिया ही हुआ था, ऐसे लास्ट में एनसीईआरटी का जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिया हुआ था उसमें तो डायरेक्ट क्वेश्चन ही दिया हुआ है, आप देख सकते हैं कि कोस्टल एरियाज ऑफ तमिलनाडु जो है वहाँ पर नॉर्थ ईस्टर्न मानसून, अ, होता है वहाँ पर, ठीक है। तो कोस्टल एरिया ऑफ तमिलनाडु यहाँ पर आप आराम से कोरमांडल कोस्ट कर सकते थे, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन मैं बोलूँगा आसान ही था, मानसून का मैकेनिज्म पढ़ते तो ये बात पता होता। उसके बाद एक क्वेश्चन पूछा गया है नर्मदा रिवर के बारे में, कैसा ओरिजिन है उसका, ठीक है। तो स्ट्रक्चरल ओरिजिन, और ये भी क्वेश्चन आसान था क्योंकि रिफ्ट वैली में कुछ ही नदियाँ हैं जो भारत में, अ, बहती हैं रिफ्ट वैली में। ये सब चीज़ जब आप पढ़ेंगे तो आप समझ जाएंगे, फिर रिफ्ट वैली का बात हो रहा है तो स्ट्रक्चरल बात हो जाएगा, ठीक है, flowing in a rift valley Narmada. तो अगेन ये भी सिंपल क्वेश्चन ही था। अर्थ का रोटेशन और, अ, रिवोल्यूशन पर क्वेश्चन था, ये सब तो अब बुक में क्या ही दिखाऊं आपको, ये सब तो आप बचपन से जानते होंगे, है ना, दिन और रात कैसे होता है, रीजंस फॉर सीजन्स क्या क्या है। तो earth rotates on its axis from west to east, इसकी वजह से सीजनल चेंजेस होते हैं, अगेन गलत था ये, ठीक है, सीजनल चेंजेस उसकी वजह से नहीं होते हैं, सीजन्स के रीजन्स जो हैं वो अलग होते हैं, ठीक है। और उसके बाद नेक्स्ट था रिवोल्यूशन की वजह से डे एंड नाइट होता है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, रिवोल्यूशन की वजह से नहीं होता है डे एंड नाइट, रोटेशन की वजह से होता है, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों गलत था, तो ये भी क्वेश्चन सिंपल ही था, है ना। और रिवोल्यूशन एक्चुअली जब भी आप ये वाला चीज़ पढ़ते हैं अर्थ का, तो रिवोल्यूशन और इसका कॉन्सेप्ट समझना अच्छे से ज़रूरी है। अर्थ का जो है स्लैंट जो होता है, अर्थ का जो टिल्ट होता है वो सन की तरफ है या नहीं है, किस हेमिस्फेयर का टिल्ट जो है वो सन की तरफ है, वो डिसाइड करता है आपका समर और विंटर्स जो है नॉर्दर्न और सदर्न हेमिस्फेयर में। ऑलराइट, डिस्टेंस से ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है, ये सब कॉस्मिक डिस्टेंस है, तो इसमें कुछ लाख किलोमीटर का भी अंतर पड़ जाता है तो बहुत ज़्यादा अंतर नहीं होता है उससे। ऐसा नहीं है कि धरती यहाँ पर आ जाएगा तो ज़्यादा गर्म हो जाएगा, वैसा नहीं है। धरती का टिल्ट देखना होगा कौन सा हिस्सा सूरज की तरफ है। आपको पता है कि धरती जो है साढ़े तेईस डिग्री झुका हुआ है, तो वो डिसाइड करता है ना, जिस तरफ झुकाव रहेगा। जैसे अगर सन इधर है, ये वाला हिस्सा पे झुकाव है अभी, तो इधर साइड समर होगा। जब धरती यहाँ पहुँच जाएगा तो आप देखिए कि नॉर्दर्न हेमिस्फेयर का झुकाव सन की तरफ हो जाता है, तो इधर साइड गर्मी होने लगता है, ठीक है, समर हो जाता है नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में। तो ऐसे डिसाइड होता है सीजन। तो इसको भी इनफैक्ट अगर जिनको भी कंफ्यूजन है कि सूरज के नज़दीक होने से गर्मी पड़ने लगता है, तो एक बात जान कर रखिएगा कि ठंड के दिनों में यानी जनवरी में, अर्ली जनवरी में जब यहाँ पर कड़ाके का ठंड पड़ रहा होता है नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में धरती पे, तो उस वक्त धरती सूरज के सबसे ज़्यादा नज़दीक होता है, ठीक है। कभी ये भी क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है। If I am not wrong around two two और सेकेंड और थर्ड जनवरी के अराउंड सबसे ज़्यादा नज़दीक होता है सूरज धरती के, लेकिन उस टाइम हमारे यहाँ ठंड हो रहा होता है, ठीक है। तो ये सब कुछ कॉन्सेप्ट है बेसिक, अच्छे से पढ़ेंगे ये सब चीज़, फिजिकल ज्योग्राफी वगैरह, तो बनेगा क्वेश्चन। तो कुल मिलाकर दो तीन क्वेश्चन और था ज्योग्राफी का, उसको मिसलेनियस में कर लेंगे। तो मिला जुला कर लगभग जो है बीस क्वेश्चन ज्योग्राफी से पूछा गया था। और अच्छे से ज्योग्राफी पढ़िए, एन सी ई आर टी मेरे ख्याल से बहुत अच्छा बुक है आपका प्लस टू का जो भी है। अगर एन सी ई आर टी नहीं पढ़ रहे हैं, दूसरी बुक पढ़ रहे हैं, आप फॉलो कर रहे हैं, जैसे माजिद हुसैन बुक पढ़ रहे हैं या फिर डी आर खुल्लर बुक पढ़ रहे हैं या जो भी आप ज्योग्राफी का बुक पढ़ रहे हैं। हिंदी मीडियम का भी कुछ बुक्स आता है, मुझे उतना हिंदी मीडियम के बारे में आइडिया नहीं कि कौन सा बुक अच्छा है, बट इन बुक्स के बारे में मैंने भी देखा है, कुछ चैप्टर्स देखा भी है मैंने, पढ़ा भी है, तो ये सब तो खैर ठीक बुक है। और एन सी ई आर टी का मैं पर्सनली तो फ़ैन हूँ, ठीक है, ज्योग्राफी के लिए एन सी ई आर टी बहुत अच्छी बुक है। और कुछ आपका जे पी एस सी मेंस का सिलेबस में कुछ टॉपिक्स है जो कि एन सी ई आर टी में नहीं दिया हुआ है, डेविस बैंक वगैरह मैंने भी बताया हुआ है अपने चैनल में, या फिर जो नहीं आपको टॉपिक एन सी ई आर टी में दिया है उसको आप यूट्यूब पे ऐसे भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। किसी भी यू पी एस सी के ज्योग्राफी ऑप्शनल वाले चैनल पर चले जाइए, पढ़ लीजिए उसको, टॉपिक का नाम लिखिए, बगल में लिख दीजिए ज्योग्राफी ऑप्शनल, सर्च कीजिए यूट्यूब पे, कुछ ना कुछ आपको अच्छा कंटेंट मिल जाएगा, वहाँ से नोट्स बना सकते हैं। क्योंकि एक दो तीन टॉपिक के लिए आपको ऐसा नहीं है कि रेफरेंस बुक चेंज कर लिए या कोई दूसरा मोटी मोटी किताबें खरीद कर ले आए, ये सब फिर वेस्ट ऑफ टाइम हो जाएगा। तो ये ज्योग्राफी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन हम लोग देख लिए। इसी तरह मैं पॉलिटी, हिस्ट्री सबका करवा दूंगा आपको, और क्वेश्चन का स्टैंडर्ड और क्वेश्चन का क्या किस तरह से पूछा गया था लास्ट टाइम, वो सब अभी हम लोग डिस्कस करेंगे स्ट्रेटजी वाले वीडियो में, ठीक है। और इस सेशन को यहीं पर एंड करते हैं। स्ट्रेटजी वाले वीडियो में अच्छे से और आपको बताऊंगा कि क्वेश्चन का स्टैंडर्ड क्या था, क्वेश्चन का आ, मतलब आप कह सकते हैं लेवल कैसा था। ऑल राइट, तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक थैंक यू।